Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update.
So guys now we are back with this chapter. ये वीडियो का पांचवा पार्ट है। इससे पहले हमने इस पे चार पार्ट अपलोड किए हुए हैं। चैप्टर का नाम है आधुनिकीकरण के रास्ते। क्लास 11th की हिस्ट्री का 11th chapter है और ये वीडियो का पांचवा पार्ट है। वीडियो के आगे और पार्ट आएंगे क्योंकि चैप्टर बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, तो इसलिए मेरी कोशिश ये है कि आपको बहुत ही आसान से और सरल तरीके से बताने की कोशिश की जाए। ओके, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत कुछ जानने को आपको मिलेगा। Because हम क्योंकि जापान और ये पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं चाइना के बारे में कि किस तरीके से इन लोगों ने अपने देश को मॉडर्नाइजेशन की ओर ले जाने की कोशिश करी है। ओके, अब हम जानेंगे इसके अंदर ओवरकमिंग मॉडर्निटी, that means होता है, इसका मतलब है आधुनिकता पर विजय प्राप्त करना। कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से जापान अपने देश को डेवलप कर रहा था उस तरीके से अब हमने ये देखने की कोशिश करी थी कि 1989 से लेके 1947 के बीच में उस देश के अंदर डाइट जैसी पार्लियामेंट जो थी वो आ चुकी थी, है ना। डाइट जैसी पार्लियामेंट आ चुकी थी। और दोस्तों उस पार्लियामेंट के अंदर हुआ क्या था, उस पार्लियामेंट के अंदर जो भी मिनिस्टर होता था, यानी कि जो भी बड़े-बड़े हेड होते थे, वो हमेशा वहाँ के आर्मी के जनरल और या तो क्या कहते हैं कोई वहाँ के एडमिरल जो बड़े-बड़े एयरफोर्स के ऑफिसर्स होते हैं, उनको ही संविधान के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं मंत्री बनने या कहीं ना कहीं बड़ी पोस्टों पे जाने का मौका मिलता था। तो ये सिर्फ इसीलिए होता था कि जापान में कैसे वो लोग अपने देश के अंदर ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग सैनिक शासन को और अच्छा करेंगे। तो इसकी वजह से हुआ क्या, इसकी वजह से हुआ ये कि जापान ने चीन और एशिया के कई हिस्सों पे अपना साम्राज्य का विस्तार करने की सोची। कहने का मतलब जापान छोटी सी कंट्री है भले ही, लेकिन वो सोच रही थी कि किस तरीके से वो चीन के हिस्सों पे, कुछ हिस्सों पे और किस तरीके से वो एशिया के कुछ हिस्सों पे, मैं कह सकता हूँ कि कहीं ना कहीं अपने ओवर कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। किस टाइम पीरियड पर, 1930 से 1940 के बीच में। अब इस वजह से कहीं ना कहीं उसने बगावत कर दी थी अमेरिका से भी दोस्तों, और इसी वजह से उसने अटैक कर दिया था पर्ल हार्बर पर। एक जगह है जो कहीं ना कहीं, अ, शुरुआती समय में एशियाटिक पैसिफिक थिएटर जो है एक जगह जहाँ पर ये अमेरिका की जगह है, जहाँ पे अमेरिका अपने परमाणु बमों का विस्फोट या मैं कह सकता हूँ कि किसी भी बम का क्या कहते हैं इस्तेमाल करना या उसका परीक्षण करना, निरीक्षण करना, वो यहीं पे करते हैं ये लोग। और दोस्तों ये एट प्रेजेंट टाइम अगर इसकी लोकेशन देखें तो हवाई के आसपास है और ये टेरिटरी यूएस की ही आती है, यूएस ने इसको कब्जा रखा था। कहने का मतलब ये है कि जिस जिस टाइम पीरियड पर जापान चाइना और एशिया के पार्ट को कब्जाना चाहता था, उसने गलती से क्या करा, उसने इस पर भी अटैक कर दिया। कब? 1949 के टाइम पीरियड पर। क्योंकि आप देखोगे ना कि 1930 से 1940 के बीच में इन्होंने अपना एम्पायर बढ़ाने की सोची थी। तो गलती उन्होंने इसलिए कर दी कि फिर पहले तो चाइना और एशिया की बहुत सारी कंट्रियों के साथ ये बदला ले रहे हैं, दूसरा फिर उसने अमेरिका के इस इलाके पर अटैक कर दिया। तो इसकी वजह से ये देखा जा सकता है कि नाइनटीन, अ, 1939 से लेके 1945 में जो दूसरा विश्व युद्ध चला था उसमें कहीं ना कहीं जापान को इसका, इसका नुकसान भी झेलना पड़ा था। वो भी आपको आगे बताएंगे, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जापान पूरी तरीके से अपने क्षेत्र को बढ़ाना चाहता है और इसी दौरान वो ये कोश-, अ, सोचने की कोशिश कर रहा है कि जितनी भी उनकी कंट्री के अंदर इस वॉर के अगेंस्ट लोग हैं उनको वो जेल भेजने की कोशिश कर रहा है। और इवन इन लोगों ने क्या करा, इन लोगों ने ऐसे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन बनाए जो कहीं ना कहीं युद्ध का समर्थन करते हो। That means Japan इस समय पे युद्ध कर रहा था बहुत बड़ी मात्रा में और वो अपने एम्पायर को बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। तो इसीलिए उन लोगों ने क्या करा, 1943 के टाइम पीरियड पर जापान ने पूरी तरीके से ओवरकमिंग करने के लिए, म, क्या कहते हैं मॉडर्निटी के ऊपर जापान में एक तरीके की, अ, ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसमें महिलाओं को क्या कहते हैं ज़्यादा हिस्सादारी दी जाती थी। और दूसरी उनका डिबेट हमेशा इसी चीज़ को लेके होता था कि किस तरीके से जापान पूरी तरीके से मॉडर्न होता भी रहे और साथ में उसके साथ-साथ वो कैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ को कैसे ना कैसे हराने की कोशिश करता रहेगा, है ना। तो इस बिहाव पर एक व्यक्ति है जिन्होंने अपना राय दिया है, वो उस समय के संगीतकार थे, कंपोज़र थे, आर्टिस्ट थे बहुत बड़े। उन्होंने बस यही बताने की कोशिश करी है कि how to rescue music from the art of sensorio stimulation and restore it to an art of the spirit. कहने का मतलब सिर्फ इतना सा था कि जिस समय पे मॉडर्निटी की बात हो रही थी उस टाइम पीरियड पे वहाँ के सिंगरों ने ये बताने की कोशिश करी कि हमें संगीत को दूसरी दुनिया से अलग नहीं करना चाहिए, ये अच्छी बात रही। दूसरा, अगर हमें दूसरे देशों के ऊपर कब्जा करने की सोचनी भी है तो हमें संगीत को बांट नहीं सकते हैं, है ना। और दूसरे बड़े शास्त्री जो थे, बहुत ज्ञाता थे, उन्हें केजी निशितिजी बोलते हैं, आप देख सकते हैं केजी निशितिजी, थोड़ा अजीब सा नाम है, वैसे भी जापानीज़ नेम है तो अजीब ही होंगे बोलने में। उन्होंने बस ये बताने की कोशिश करी कि मॉडर्न जापान का मॉडर्न होने का फ़ायदा ये है कि वो दूसरे देशों की संस्कृति को भी अपना सकता है, देख सकता है। जैसे उन्होंने पुनर्जागरण यानी कि रेनेसां के बारे में बताया कि कैसे इटली के अंदर रेनेसां हुआ तो उससे हमें सीखना चाहिए, रिफॉर्मेशन सुधार हुए वो हमें देखना चाहिए, नेचुरल साइंस जैसी चीज़ों का ग्रोथ हुआ वो हमें देखना चाहिए, समझना चाहिए, है ना। तो इस तरीके से ये तीन चीज़ों का उन्होंने एग्जाम्पल दिया और उन्होंने ये बताने की कोशिश करी कि जापान का फ़र्ज़ है कि वो दूसरी कंट्री के ऊपर कब्जा ना करते हुए अपनी नैतिक ऊर्जा, मोरल एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए वो कहीं ना कहीं उपनिवेशवाद के रास्ते से बचे और पूरी तरीके से कोशिश ये करे कि ईस्ट एशिया के हिस्से को और ज़्यादा ग्रेटर बना सके, अच्छा बना सके, बड़ा बना सके, है ना। ये फोकस करी जा रही थी उस टाइम पीरियड पर। और इसकी वजह से अगर आप देखें कि 1941 के अंदर जब जापान ने पूरी तरीके से अटैक करा था हवल पोर्ट के ऊपर, तो अमेरिका इस चीज़ से गुस्सा हो चुका था और इसकी वजह से अमेरिका ने क्या करा, द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर कहीं ना कहीं जापान का विघटन कर दिया। क्यों? क्योंकि उसने उसके बाद 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी, जो जापान के अंदर इम्पोर्टेंट स्टेट है, उस पर अटैक कर दिया, जिसकी वजह से ऐसा बोला जाता है कि बहुत सारे हज़ारों हज़ार लोग सिविलियन मारे गए, सोल्जर मारे गए हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर, और इससे जापान को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। लोगों का ऐसा मानना है कि ये विध्वंस इतने बड़े पैमाने पर था कि हर जगह हर जगह जापान के अंदर कहीं ना कहीं दिक्कतें हो ही रही थी। और उसके बाद 1945 के बाद जापान के अंदर पूरी तरीके से राजा का शासन हटा, मेजियो का शासन हटा और बाद में जो वहाँ की पार्लियामेंट है वहाँ पर ऑफिशियल बेसिस पे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चुनाव होने लग गए। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर पहली बार चुनाव जो हुए दोस्तों वो 1946 में जाके हुए। 1945 में आप देख सकते हैं, आप पर्टिकुलर डेट भी देख सकते हैं कि कब चुनाव हुए थे। 10 अप्रैल 1946 में चुनाव पहली बार सफल हुए थे। वहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी की पार्टीज़ थी, उन पार्टीज़ में से जो व्यक्ति बने थे पहले प्रधानमंत्री जापान के, वो आप देख सकते हैं ये व्यक्ति जिनका नाम शिगेरू योशिदा, शिगेरू योशिदा जो है ये इनका नाम है। और वहाँ पे पहले प्रधानमंत्री बने और महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार वहाँ पे बनाया। और दोस्तों जापान की इतनी खासियत थी कि इतने बड़े परमाणु बम को गिरने के बावजूद भी जापान ने अपनी अर्थव्यवस्था को बहुत तेज़ी से बढ़ाने की कोशिश करी। कहने का मतलब ये है कि लोग कहते हैं कि जापान की अर्थव्यवस्था का इतना तेज़ी से दोबारा से रीग्रोथ होना कहीं ना कहीं एक चमत्कार है, एक मिरेकल है। इसे इन लोगों ने मिरेकल का नाम दिया कि भाई 1945 के अंदर यहाँ पर इतना मतलब भारी विध्वंस हुआ और 1946 के अंदर यहाँ पे चुनाव हो गए और अर्थव्यवस्था का ग्रोथ उतनी ही तेज़ी से होने लग रहा था। तो ये बहुत बड़ी बात थी। और यहाँ पर कोरियन युद्ध और वियतनाम युद्ध के बाद उनकी जो अर्थव्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा मैं कह सकता हूँ ओवरकम होने के लिए मदद करी। और फिर बाद में उन्नीस सौ चौंसठ के टाइम पीरियड पर वहाँ पे ओलंपिक्स भी हुए। उसके साथ साथ यहाँ पे बाद में इन लोगों ने बुलेट ट्रेन बनाई। और दोस्तों ये बुलेट ट्रेन उस टाइम पीरियड पर 200 घंटे प्रति मील की रफ्तार से चलती थी प्रति, फिर बाद में 300 हो गई और एट प्रेजेंट टाइम तो पता नहीं कितनी है, है ना। आप चाहें तो सर्च कर सकते हैं कि जापान की जो ट्रेनें हैं वो एक घंटे के अंदर कितने किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है, जैसे इन्होंने बुलेट ट्रेन का नाम दिया है। बुलेट ट्रेन भी हमारी कंट्री के अंदर जल्द ही आने वाला, जो जापान ही लेके आएगा। और सोचिए ये चीज़ उन लोगों ने 1964 के अंदर ही अपनी कंट्री के अंदर लेके आ गए थे। तो इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरीके से इनकी टेक्नोलॉजी भी ग्रोथ हुई थी। अब क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से ग्रोथ होने लग गई थी, इसीलिए कहीं ना कहीं 1960 के अंदर सामाजिक आंदोलन भी होने लग गए। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन के अंदर समस्याएं आ गई, स्वास्थ्य और पर्यावरण जैसी चीज़ें खराब होने लग गई, उसकी वजह से बीमारियां फैलने लग गई। दोस्तों 1960 के दशक में तो इतनी खतरनाक बीमारी फैली थी जिसकी वजह से हज़ारों हज़ार लोग मर गए थे। इवन 1960 के दशक में ये देखने की कोशिश करी गई कि लोगों को कहीं ना कहीं जहर हवा के अंदर मिल रहा है। और 1970 के टाइम पीरियड में तो ये देखने को दिया कि वायु प्रदूषण बहुत समस्याओं का कारण बन गया था। इसकी वजह से कहीं ना कहीं लोगों ने बाद में क्या कहते हैं इन समस्याओं को पहचानना शुरू करा और फिर उसके बाद ये देखने की कोशिश करी कि जो पीड़ित लोग हैं उनको कहीं ना कहीं हेल्प करनी चाहिए। और सरकार ने फिर 1980 के दशक तक सरकार ने पर्यावरण के मुद्दे को नियंत्रित करने के लिए कड़े कदम उठाए। अगर आपको याद हो कि क्योटो प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल हुआ था, है ना, क्योटो प्रोटोकॉल बहुत फेमस चीज़ है जो जापान के अंदर ही शुरुआत हुई थी और ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर आप पढ़ोगे, ये सब इसी वजह से हुआ था कि जापान में किस तरीके से इन भयंकर महामारियों को सही डायरेक्शन से आ, पूरी तरीके से मैं कह सकता हूँ कि जापान कोशिश कर रहा था 1990 के दशक में कि किस तरीके से वो पूरी विश्व के अंदर ऐसी महामारी या पर्यावरण परिवर्तन की वजह से, चेंजेस की वजह से कहीं ना कहीं बचा सकेगा। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि विश्व शक्ति के हैसियत से कहीं ना कहीं यहाँ पर जापान ने बहुत सारी चुनौतियों का तो सामना करा, लेकिन धीरे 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 वो इन सबसे ओवरकम होता चला गया और आज वो विश्व के अंदर बहुत बड़ी महान शक्तियों में से एक है। Okay, so my question is that, भाई अभी मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, आपको बताना है कि एट प्रेजेंट टाइम पीएम कौन है जापान के, ठीक है ना, जापान के पीएम कौन है और आपको कमेंट करना है, उनका नाम बताना है। जब तक के लिए हम पढ़ने की कोशिश करेंगे अगली वीडियो के अंदर अब हम चाइना के बारे में पढ़ेंगे, ओके, चीन के बारे में पढ़ेंगे कि चीन ने कैसे मॉडर्नाइजेशन लिया और किस तरीके से हमारा उनके साथ संबंध बना। अभी तक हमने सारा का सारा जापान के बारे में पढ़ा था और अब हम वीडियो के छठे पार्ट में, जो सिक्स्थ पार्ट होगा वीडियो का, उसमें देखने की कोशिश करेंगे कि जापान के अंदर किस तरीके से राजतंत्र आया और फिर कैसे वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन बना। अगला पार्ट बहुत बड़ा है, जो चैप्टर ही बहुत बड़ा है, इसलिए बहुत सारे वीडियो के पार्ट बन रहे हैं। मिलते हैं वीडियो के दूसरे पार्ट में और आंसर करना ज़रूर। Okay, this is it in this video.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।